नमस्ते फ्रेंड्स, फिर से एक नया वीडियो और फिर से मेरी गाड़ी के रोने। तो अपेरेंटली जो मेरी लास्ट हैवी लीकेज हुई थी उसको मैंने थोड़ा ठीक कराया अपना रोहित क्या कहते हैं दिल्ली वाले में। वहाँ से वो जो हैवी लीकेज प्रॉब्लम थी कूलेंट्स की, पंप्स की, खैर वो तो काफ़ी 95% ठीक हो गई है। बट अपेरेंटली घर पे अब मैंने देखा कि उसके बाद आने के जस्ट अगले एक हफ्ते के बाद ही there was new leakage and this was the leakage from, you guessed it right, gear box से। तो फिर गाड़ी लेके गए अपन रिसेंटली लास्ट वीक गुड़गांव में, फिर से गाड़ी चढ़ी अपनी हाइड्रोलिक पे। और जब भी गाड़ी ऊपर चढ़ती है, जब भी मैं वर्कशॉप जाता हूँ अपने काम धंधे छोड़ के, it was like any other day between a Tuesday Wednesday. Pain point तो होता ही है क्योंकि आप अपना काम धंधा छोड़ के पूरे दिन इसको अटेंड करने जा रहे हो, और because ये आपकी प्राइमरी व्हीकल है फिलहाल, तो आप कुछ कर भी नहीं सकते, आप बंध गए उसके साथ। This is like a trophy wife which looks very pretty on the outside, but अंदर से खोखली है पूरी की पूरी। तो फिर उसके बाद जो है पता चला कि यार जो लीकेज हो रही है ये आपके गियर बॉक्स से हो रही है। तो पूरा गियर बॉक्स जो है निकलने में दो घंटे लगे। उसके बाद उसको खोला गया और पता चला कि इसके अंदर अगेन, जैसे मैंने प्रीवियस कुछ वीडियो में भी बताया था कि जो सील्स हैं इनकी, they are absolutely of shitty quality. I don't know what the hell are they making the most cheapest rubber plastics that you can find out in the whole world, वो यहाँ पर है इनके पास। फिर ये साइड सेक्शन में आपको दिखा रहा हूँ, this is what the gear box actually looks like. तो पूरा नीचे से you know disassemble होती है और बहुत दुख होता है कि नई गाड़ी देखते हुए ना उस पर कई लोग हाथ लगा रहे हैं। It's like you know you got a virgin wife but everybody wants a hands on it. And you know I don't want to sound crude but I really don't want my new car to be touch by lot of mechanics within the first three months. But अभी तो ये देखो नब्बे दिन के अंदर इसकी ये हालत है। तो आप देख रहे हो कि नीचे के अंदर the mechanics were really good, they were very helpful. Again this is a video not against the people who are working on my car, this is directly against the product. People are really good who have who have helped me, because whenever I reached over there, they kind of, you know, uh, put their best foot forward. तो यार ये कुछ सीन्स हैं। अब देखो मेरे गियर निकले हुए हैं, क्लच प्लेट्स निकली हुई हैं, नब्बे दिन हुए हैं गाड़ी को, पूरा दिन वहां पे लगाया। मैं एक और जनाब थे, वो भी अपनी you know नई Gurkha लेके आए थे मेरे से, उनकी शायद फाइव सिक्स मंथ्स ओल्ड है। उनके भी कुछ you know noises आ रही थी गाड़ी में, and we were chatting and he also said कि there are lot of teething issues. तो यार हर पंद्रह दिन में there is a new problem in this car. अब कई लोग मुझे बोले यार, मतलब कुछ आए चार पाँच सौ कमेंट जब से मैंने चैनल शुरू किया है फेब से कि यार आप गाड़ी आपकी ये है, हो सकता है this is a rare case, but every time I, you know, go to this showroom or go to this workshop, or a lot of owners have put feedback on my videos. And what I can tell you now from a consensus point of view is that ki at least 7 out of 10 cars are faulty.
मैंने ऐसे फॉल्टी यानी प्रोडक्ट डिफेक्ट है। यार Force Motors यार आप प्रोडक्ट रिकॉल कर लो ना यार, हम गाड़ी चला लेंगे। We will be your brand ambassadors, we will be the champions and you know we will take the मशाल like in Olympics and take your brand forward. भाई गाड़ी में हमने इतना पैसा डाला है भाई, माल सही दे दो ना यार, प्रोडक्ट रिकॉल करा लो, ले जाओ मेरी गाड़ी इंदौर वापस जहां से आई थी फैक्ट्री से। अरे अरे अपनी असेंबली लाइन पे पकड़ो ना यार, किसने मेरी गाड़ी खराब बनाई है यार। कर्मों को रोने हैं यार बिल्कुल आपके। A gentleman was asking, would you buy a newer upgrade, you know, जो बारह है, more powerful, BS6, you know, with AdBlue and everything. No, I said I will never even recommend Force to anyone. यार हमारे पेन पॉइंट मतलब हमारा यही काम रह गया अब। गाड़ी मतलब हर पंद्रह दिन में हम वर्कशॉप पर ले जाते रहेंगे। And again I live in western UP, मेरे को तो जाने में आने में दो हजार रुपए डीजल के लगते हैं। और every time I go to this Gurkha workshop, already दो तीन लगी होती वहां पे, उनकी भी अपने अपने प्रॉब्लम्स होते हैं यार। इसका मतलब ये, and one of the mechanic just jokingly said कि यार गाड़ी चलाओगे तो दिक्कत तो आएगी। What do you mean by this यार? मतलब गाड़ी चलाओगे तो पार्ट्स अपने आप डिसइंटीग्रेट होते रहेंगे, अपने आप लीक होते रहेंगे, डिसअसेंबल होते रहेंगे। और ये सील दिखाता हूं मैं आपको, ये एक रबड़ की सील थी जो इतना सारा माल खुलने के बाद you know तो पता चला कि यार ये था जो you know जिसकी गम निकल गई थी, या ये पार्ट जो है you know <laughs> wear and tear. Imagine a wear and tear within 90 days, a critical component within the gearbox गल गया. Like, what, what the hell is this? Is this even an excuse in the year of 2023? यार, <laughs> I mean, I don't know whether to laugh or cry at the products or the kind of, you know, spares that you put into this car. तो यार, let me tell you this. Let me tell you to any person who's kind of right now thinking of purchasing this, I would say no. Don't go for this car. You will have pain points. एक तो इनके वर्कशॉप्स आपके घर से बहुत दूर होंगे, और there are handful only workshops where there are skilled craftsmen around this vehicle. Because यार पॉइंट ये, डिमांड तो अच्छी खासी आ गई है मार्केट में, people like the design and everything, but इसकी सर्विसिंग तो एक है ही पेन पॉइंट। फिर आप काफी कुछ तो देर देखो यार, इसका तो मेहनत बहुत है इस गाड़ी के साथ। अगर आप you know हल जोतने को तैयार हो एक ओपन मैदान में, और you know you want to put labour into your car just because you love the concept of this car, like I have become a fool, I would not even recommend this. तो यार और ऊपर से तो यार मुझे you know अभी तक कोई वो भी नहीं मिली है, what do you से, कॉम्पनसेशन भी नहीं मिली है। मेरे टायर खराब हुए, मेरे पंद्रह हजार उसमें लगे, और इतना टाइम मनी एनर्जी पहले भी गया है, there is hardly any compensation, recompensation कुछ है ही नहीं। तो यार ये गाड़ी पूरा का पूरा वेस्ट है, ये avoided like a plague. There is no, there is no good experience यार। और अभी मैंने गाड़ी ठीक करा के आया हूं, अभी जो फिर से मेरी गियर है, अब सेकंड गियर में प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि खुल गई थी गाड़ी। पता नहीं यार अब आगे क्या क्या देखना पड़ेगा। चलो फिर करते हैं अपडेट कुछ दिनों में।